Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं टाटा स्टील और सेल के ऊपर। मेटल सेक्टर में एक अच्छा तेजी देखने को मिल रहा है, तो इन दोनों स्टॉक्स में हम लोगों को क्या करना चाहिए, कौन-कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट होने वाला है, साथ ही कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ भी है, तो इन डिटेल में हम लोग एक एक करके सभी पॉइंट्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ ही साथ अगर आप लोगों का कोई भी क्वेरी हो तो आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं। कोशिश करेंगे हम लोग उन सभी स्टॉक्स को भी कवर करने का। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर टाटा स्टील के ऊपर बात करेंगे तो टाटा स्टील का क्वार्टर फोर का अपडेट आया है। यहाँ पे जो है कंपनी के द्वारा जो आपको अपडेट आया है, टाटा स्टील ने इस पूरे फाइनेंशियल ईयर में, फाइनेंशियल ईयर चौबीस में हाईएस्ट एवर जो है आपको क्रूड स्टील का प्रोडक्शन किया है। बीस पॉइंट आठ मिलियन का जो है ये आपको प्रोडक्शन हुआ है। प्रीवियस बेस्ट जो था वो आपको फाइनेंशियल ईयर तेईस था। यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो है आपको चार परसेंट का ग्रोथ देखने को मिल रहा है। और सबसे जो आपको अच्छी बात है, जो अक्रॉस the site domestic हो या फिर अब्रॉड हो, इंडिया हो या फिर आपको यूरोपियन कंट्री हो, सभी जगह जो है आपको एक अच्छा प्रोडक्शन देखने को मिला है और एक अच्छा डिलीवरी देखने को मिला है। अगर हम लोग ओनली क्वार्टर फोर की बात करेंगे तो क्वार्टर फोर में जो है five point three eight million ton का जो है वो आपको क्रूड स्टील का प्रोडक्शन हुआ है। इसके साथ ही अगर हम लोग डिलीवरी के ऊपर बात करेंगे तो टाटा स्टील का जो है इंडिया में डिलीवरी वो आपको सिक्स परसेंट से ईयर ऑन ईयर बेसिस पे आपको इंक्रीज हुआ है। यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो है सिक्स परसेंट का इंक्रीज हुआ है। डोमेस्टिक डिलीवरी की अगर बात करेंगे तो डोमेस्टिक डिलीवरी जो है वो आपको नाइन परसेंट से ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इंक्रीज हुआ है। तो एक अच्छा जो है यहाँ पे आप हम लोगों को डिलीवरी भी देखने को मिलता है। अगर अलोन क्वार्टर फोर की बात करेंगे तो यहाँ पे जो है eleven percent quarter on quarter basis पे हम लोगों को ग्रोथ दिख रहा है, यानी यानी थर्ड क्वार्टर से फोर्थ क्वार्टर के बीच में इलेवन परसेंट का ग्रोथ दिख रहा है और फाइव परसेंट का जो है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे आपको देखने को मिल रहा है। अगर हम लोग नीदरलैंड और यू के की प्लांट की बात करेंगे तो नीदरलैंड में जो है चार पॉइंट आठ मिलियन टन का जो है वहाँ पे आपको प्रोडक्शन हुआ है और डिलीवरी जो है ये आपको पाँच पॉइंट तीन मिलियन टन का हुआ है, यानी कि यहाँ पे कुछ इन्वेंट्री था वो भी आपको कम हुआ है।
वो भी सप्लाई हुआ है। इसके साथ ही अगर हम लोग बात करेंगे यू के में, तो यू के में जो है three point zero two million ton का जो है आपको प्रोडक्शन हुआ है और two point eight million ton का जो है वो आपको डिलीवरी हुआ है। तो एक अच्छा ग्रोथ जो है अक्रॉस the segment हम लोगों को देखने को मिल रहा है। अगर ब्रांडेड प्रोडक्ट की बात करेंगे तो ग्यारह परसेंट का ग्रोथ जो है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे आपको फाइनेंशियल ईयर चौबीस में देखने को मिला है। Six point five million ton का जो है ये आपको ब्रांडेड प्रोडक्ट का डिलीवरी हुआ है, जहां पे कि ग्यारह परसेंट का ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ देखने को मिल रहा है। टाटा स्टील आसियानाज रेवेन्यू की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे भी एक अच्छा हम लोगों को थर्टी परसेंट का ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जंप देखने को मिल रहा है। तो अक्रॉस the sector अगर बात करेंगे, अक्रॉस the company आपको एक अच्छा यहाँ पे प्रोडक्शन और डिलीवरी देखने को मिला है। चलिए अब चार्ट्स के ऊपर बात करते हैं। चार्ट के ऊपर अगर बात करेंगे, टाटा स्टील अपने ऑल टाइम हाई के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट एक हम लोगों को मार्च के मंथ में इस स्टॉक में देखने को मिला। अगर हम लोग इस चार्ट सेटअप को ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे आपको क्या दिखेगा, ये मंथली चार्ट के ऊपर बात कर रहे हैं। यहाँ पे स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा था, स्टॉक जो है इस रेंज में ट्रेड कर रहा था। ऊपर की साइड में पचासी पचानवे ये एक अच्छा रेसिस्टेंस जोन था। उसके बाद स्टॉक ने यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी वन के अप्रैल में ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद अगर देखेंगे वापस से स्टॉक ने रीटेस्ट किया, यहाँ पे एक बुलिश इंगल्फिंग कैंडल का फॉर्मेशन किया। साथ ही साथ यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन था, ट्रेंड लाइन को भी ब्रेकआउट किया। उसके बाद स्टॉक में एक अच्छा तेजी देखने को मिला। रिसेंटली प्रीवियस मंथ में स्टॉक ने वापस से अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट किया है। तो एक अच्छा तेजी इस स्टॉक में हम लोगों को सभी टाइम फ्रेम में देखने को मिल रहा है। अब आ जाते हैं हम लोग वीकली बेसिस पे। वीकली बेसिस पे देखेंगे तो स्टॉक जो है अपने प्रीवियस स्विंग हाई को क्रॉस कर चुका है। एक अच्छा यहाँ पे जो रेसिस्टेंस फेस कर रहा था एक सौ पचास से एक सौ साठ में स्टॉक जो रेसिस्टेंस फेस कर रहा था, ये रेसिस्टेंस भी यहाँ पे स्टॉक जो है वो अब क्रॉस कर चुका है। तो स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे वीकली बेसिस पे क्लोज हुआ है। डेली बेसिस पे जरूर हम लोगों को शॉर्ट टर्म में एक स्मॉल करेक्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। स्टॉक जो है ब्रेकआउट देने के बाद अपने इस ब्रोकन आउट रेसिस्टेंस जोन को वापस से रीटेस्ट कर रहा है और यहाँ पे जो है एक अच्छा लोअर वीक रिजेक्शन हम लोगों को डेली बेसिस पे देखने को मिल रहा है। तो फिर अब इस स्टॉक में हम लोगों को क्या करना चाहिए? नीचे की साइड से अगर देखेंगे तो यहाँ पर डेफिनेटली एक हम लोगों को ट्रेंड लाइन का डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है। स्टॉक लगातार इस ट्रेंड लाइन से सपोर्ट लेके ऊपर की साइड में ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे इस स्टॉक को अगर हम लोग करंट मार्केट प्राइस पे बाय करते हैं, ऑल्दो काफ़ी लोगों के पास स्टॉक जो है काफ़ी पहले से है, कुछ लोगों ने फ्रेश बाइंग भी किया था, लेकिन अगर आप अभी भी चाहे तो अभी भी फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। नीचे की साइड में आपको इस चार्ट पे वीकनेस दिखना स्टार्ट होगा जब स्टॉक इस स्विंग लो को ब्रेक डाउन करेगा, यानी कि एक सौ सैंतीस, एक सौ अड़तीस के लेवल को जब तक स्टॉक होल्ड कर रहा है तब तक जो है स्टॉक में यहाँ पे वीकनेस देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर स्टॉक यहाँ पे एक सौ सैंतीस, एक सौ अड़तीस के इस स्विंग लो को ब्रेकडाउन करना स्टार्ट करता है तो डेफिनेटली जो है हम लोगों को इस स्टॉक में वीकनेस देखने को मिलेगा। उसके बाद स्टॉक जो है वापस से एक सौ पच्चीस या फिर आपको एक सौ पंद्रह की तरफ देखने को मिल सकता है। तो अगर आप यहाँ पे बाई कर रहे हैं तो फिर आपको यहाँ पे एस एल जो है एक सौ अड़तीस के नीचे डेफिनेटली प्लेस करके रखना चाहिए, क्योंकि एक अच्छा सपोर्ट जोन है। यहाँ पे रेसिस्टेंस फेस किया था, यहाँ पे रेसिस्टेंस फेस किया था, ब्रेकआउट देने के बाद रिटेस्ट किया और उसके बाद वापस से इस हाई को क्रॉस किया है। तो डेफिनेटली जो है आपको ये एक अच्छा लेवल है जिसके नीचे हम लोग अपने एस एल को प्लेस करके रख सकते हैं। और अगर आपके पास ऑलरेडी पहले से है तो आप यहाँ पे कंटिन्यू होल्ड करके रख सकते हैं। चलिए अब हम लोग दूसरे स्टॉक के ऊपर बात करते हैं और सेकंड स्टॉक है Steel Authority of India Limited. Steel Authority of India Limited एक बहुत ही अच्छे लेवल पे ट्रेड कर रहा है। सेल के शेयर को अगर देखेंगे तो स्टॉक में सभी मेटल स्टॉक में एक अच्छा तेजी देखने को मिला, लेकिन इस स्टॉक में अभी उतना तेजी नहीं आया है जितना तेजी हम लोगों को और सभी स्टॉक्स में देखने को मिला है। उसके पीछे का वजह क्या है, ये क्यों एक अच्छे लेवल पर ट्रेड कर रहा है? अगर हम लोग एक सौ पचास के लेवल को देखेंगे तो स्टॉक जो है लास्ट टाइम दो हज़ार ग्यारह में इस लेवल को ब्रेकडाउन किया था। उसके बाद से स्टॉक यहाँ पे कंटिन्यूअसली टू अटेम्प्ट ले चुका है, अभी ब्रेकडाउन ब्रेकआउट नहीं कर पाया है। अगर इस पूरे पैटर्न को देखेंगे तो ये एक आपको कप एंड हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन हो चुका है। अब यहाँ पे वेट है ब्रेकआउट होने का, इसी वजह से ये एक अच्छा लेवल है। यहाँ पे जरूर हम लोगों को अपने वॉच लिस्ट में इस स्टॉक को ऐड करके रखना चाहिए। अगर इस स्टॉक में एक सौ पचास के लेवल के ऊपर एक अच्छा तेजी होता है, एक सौ पचास के लेवल के ऊपर अगर स्टॉक यहाँ पे सस्टेन करना स्टार्ट कर देता है तो डेफिनेटली जो है इस स्टॉक में एक हम लोगों को शानदार तेजी देखने को मिलेगा, क्योंकि ये थर्टीन ईयर का ब्रेकआउट होगा। इसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे डेली बेसिस पे भी स्टॉक इस लेवल के ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रहा है। रीजन है जो काफ़ी नीचे के लेवल से यहाँ पे मोमेंटम हो रहा है, तो स्टॉक जो है यहाँ पे डेफिनेटली रेसिस्टेंस लेवल पे कुछ प्रॉफिट बुकिंग आ जा रहा है। इस बार के लिए स्टॉक जो है जरूर यहाँ पे होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। अगर यहाँ पे एक डेली क्लोजिंग एक सौ पचास के लेवल के ऊपर हो जाता है उसके बाद इस स्टॉक में लगातार एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है। तो इस स्टॉक को लगातार आप ट्रैक कर सकते हैं। इन केस अगर आप ट्रैक नहीं कर पाते हैं, आपके पास टाइम नहीं है, तो आप लोग जो है ट्विटर या टेलीग्राम पे जुड़ जाइए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आपको सारा अपडेट जो है यहाँ पे मिलता रहेगा। एक बार स्टॉक अगर यहाँ पे आपको एक सौ पचास के लेवल के ऊपर सस्टेन करना स्टार्ट कर दिया तो फिर इस स्टॉक में बहुत बड़ा टारगेट देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे कप एंड हैंडल पैटर्न का टारगेट क्या होता है? कप एंड हैंडल पैटर्न का टारगेट होता है कप का डेप्थ। यहाँ पे जो कप का डेप्थ है ये एक सौ तीस पॉइंट का है, यानी कि अगर ऊपर की साइड में स्टॉक ब्रेकआउट करता है तो फिर दो सौ अस्सी के लेवल तक जा सकता है। अब ऊपर की साइड में अगर रेसिस्टेंस की हम लोग बात करेंगे तो एक शॉर्ट टर्म रेसिस्टेंस हम लोगों को एक सौ सतहत्तर, एक सौ अस्सी के लेवल पर देखने को मिल रहा है। उसके ऊपर अगर निकलता है तो उसके ऊपर जो है आपको दो सौ तीस और फिर जो है दो सौ सरसठ, दो सौ अड़सठ का लेवल देखने को मिल सकता है। इमीडिएटली स्टॉक में आपको एक्सपेक्टेशन नहीं होना चाहिए जो तीन सौ के लेवल तक जाएगा, लेकिन over a period of time one to two year में ये स्टॉक जो है आपको वापस से दो सौ पचास तीन सौ के लेवल पे देखने को मिल सकता है। I hope आप लोगों को सभी पॉइंट्स जो है बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।